जहें दोस्तों, दोस्तों S-400 के बाद अब भारत रश्या से एक और शक्तिचाली हतियार खरीदने जा रहा है और ये हतियार दोस्तों भारत को दुश्मनों की किसी भी तरीकी के बैलेस्टिक में साइलों से बचा सकता है और खास बात ये है कि ये जो सिस्टम है उसकी ट्राकिन रेंज यानि की डिटेक्शन रेंज करीबन 6,000 किलोमेटर से भी जादा की आकिर क्या ये सिस्टम है इसके बारे में हम इस वीडियो में बताने वाले है भारत और रश्या के बीच एक और बड़ा सौदा होने वाला है जैसे कि मैंने आपको बता है और ये सौदा है एक अल्ली वार्निंग रडार सिस्टम का जो की करीबन 4 बिलियन डॉलर की खरीद हो सकती है यानि कि ये सौदा काफी महगा भी होगा लेकिन इससे भारत की रख्षा शमताओं में जबर्दस इजाफा हो जाएगा क्योंकि ये रडार है इतना घातक इस रडार का नाम है वोरोनिश जो की अपनी शमताओं के लिए जाना जाता है और इस सौदी को लेकर डील अफ फाइनल स्टेज पर पहुंच चुकी है उने भारतिय भागीदार यानि के इंडियन पार्टनर्स के दौरा तयार किया जाएगा जो कि काफी अच्छी बात बी है क्योंकि हमें दिक्कत किस बात कि होती है कि spare parts और उससे रिलेक्टिर जो उपकरान होते हैं वो हमें नहीं मिल पाते हैं क्योंकि रश्या के उपर लेकिन अगर भारतिये भागीदारे से बनाते हैं तो ये टेंशन जो है वो दूर रहेगी इस तरीके के लंबी दूरी के जो रडार सिस्टम है वो काफी कम देशों के पास हैं जिसमें की अमेरिका और चाइना भी शामिल हैं लेकिन अमेरिका के पास केवल 5000 KM वालось रडार सिस्टम है और रश्या से जिस रडार सिस्टम को भारत खरीद रहा है, उसे हो सकता है कि भारत के चित्र दुर्ग में डिप्लॉई किया जा सकता है, जो कि टेक्टिकली रूप से काफी महत्पुन जगा भी है, रश्या ने 2012 में इसे डिप्लॉई करना शुरू कर दिया था, और रश्या करीवन 10 वर्निश रडार सिस्टम को डिप्लॉई भी किया है, और अगर ये डील हो जाती है, तो इसे भारत की और से जो LRDA यानिंग की Electronic and Radar Development Establishment वो इसे हैंडल करेगी, जो कि DRDO का ही एक हिस्सा है, भारत दोस्तों 2022 से इस रडार सिस्टम को खरीदने को लेकर रश्या के साथ लगातार बात भी कर रहा है, और DRDO के अध्यक्ष ने 2022 में मॉस्को की यात्रा की थी, इस सिस्टम को खरीदने को लेकर, यहां पर पताया रहे है कि भारत की जो 50 से ज्यादा कंपनिया है, वो इस प्रजेक्ट में शामिल हो सकती है, जो कि 60% इस रडार सिस्टम को तयार करेंगी, अब बात आती है कि ठीक है, यह 60% का जो content है, वो काफी important भी हो जाता है, supply chain की issue को देखते हुए, हाला कि भारत भी दोस्तों कुछ तरगी के रडार सिस्टम पर काम कर रहा है, जिसका नाम swordfish है, अब इसे बहुत लोग इसके बारे में जानते ही होंगे, और कुछ लोग नहीं जानते होंगे, swordfish जो है वो एक भारतिया आईसा रडार है, जो कि लंबी दूरी का tracking radar है, यह भी दोस्तों खास करके ballistic missile के का मुकाबला करने के लिए design किया गया है, हाला कि जो swordfish है वो भारत के ballistic missile defense program का हिस्सा है, यानि कि BMD का, और इस radar को electronics and radar development establishment DRU ने तयार किया है, जिसे कि manufacture करती है भारत electronics limited, यह L-band frequency पर काम करता है, इसकी जो range है वो 600 km के आसपास बताई गई है, लेकिन इसे अफग्रेड करके 1500 यानि कि 1500 km तक किया जा सकता है, लेकिन 6-8000 km range वाला जो लंबी दूरी का radar system है, उसे भारत रश्या से ही खरीद रहा है, बात साफ हो जाती ही कि भारत चाइना से अपने आपको protect करना चाहता है, यह भी चाइना के पास लंबी दूरी की ballistic missile है, इसलिए उनकी पहचान करना वो काफी जरूरी हो जाता है, यही वजा है कि भारत का जो अपना swordfish का काम है वो तो चली रहा है, लेकिन जो नियार radar system है, जो अधिक range के साथ है, वो भी बहुत जादा important हो जाता है, हाला कि भारत कित्री संक्या में यह ने खरीदेगा, इस बारे में कोई जानकरी नहीं है, ले